दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा कि आप अपने Facebook अकाउंट पे अभी तक आपने जितने भी फ़ोटोज़, वीडियोज़ या पोस्ट को पोस्ट करा है उन सबका बैकअप वन क्लिक में कैसे ले सकते हैं, तो इसी के बारे में बात करूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंबुज, आप देख रहे हैं Geeky Ambuj. तो stay tune and let's start. दोस्तों, हो सकता है कि आप अपने अकाउंट को डिलीट करो या आजकल जैसा माहौल चल रहा है, हो सकता है कि Facebook को बैन भी किया जाए। वो खैर जब जब बैन होगा तब देखेंगे। उससे पहले अगर आप बैकअप लेना चाहते हैं किसी वजह से, तो आपको कैसे बैकअप लेना है वन क्लिक में, तो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आप अपने Facebook अकाउंट को लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद आप राइट साइड कॉर्नर में दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे अकाउंट्स लिखा हुआ है। अकाउंट्स में आपको नीचे आना है, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में जाओगे, उसको आप क्लिक करो। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में फिर से आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जनरल के दो नीचे है your Facebook information. Your Facebook information में आपको दोस्तों नीचे आना है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि download your information, download a copy of your information to keep और to transfer to another service. दोस्तों इस पर आप व्यू पे जाएंगे, व्यू पे क्लिक करेंगे तो एक विंडो ओपन होगा। इस विंडो में दोस्तों यहाँ पे जितने भी your your activity across Facebook, आपने जितने भी मतलब आपने your places, Facebook gaming events, polls, pages, जितने भी इंफॉर्मेशन है आपके ग्रुप्स, फंडरेजर, शॉर्ट्स वीडियोज, सब के सब यहाँ पे ऑलरेडी टिक है। आप अगर यहाँ से फाइल क्रिएट करते हो तो दोस्तों जितने भी आपके फ़ोटोज, वीडियोज, शॉर्ट स्टोरी, मैसेजेज, आपके यहाँ पे मैसेजेज, पोस्ट, सबका सब आपका एक साथ एक वन क्लिक में डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो दोस्तों क्लिक करोगे तो ऑलरेडी दोस्तों मैंने क्या कर रखा है कि डाउनलोड कर रखा है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं मतलब कि आपको फाइल दिखा देता हूँ। दोस्तों आप इस पे डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे या आपका फर्स्ट टाइम में डाउनलोड दिखाएगा, तो वहाँ पे आपको एक बार अपना पासवर्ड को टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद से जो फाइल डाउनलोड होगा उसका फाइल को मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों जो फाइल डाउनलोड होगा आपको उसको एक बार एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको इस तरीके से सारे फाइल्स आ जाएंगे। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, फोटोज एंड वीडियोज़ में जाता हूँ, थंबनेल में जो फोटो मैंने डाल रखा था वो है। उसके बाद टाइमलाइन पे जितने भी फ़ोटोज़ मैंने डाल रखे थे सारे हैं। दोस्तों मेरा ये जो Facebook अकाउंट है ज़्यादा पुराना नहीं है, हो सकता है कि आपके जो Facebook अकाउंट हो वो काफ़ी पुराने हो, तो हो सकता है कि ये जो फाइल्स को डाउनलोड करने में टाइम लग सकता है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जब आप उस पर क्रिएट फाइल्स पे कर देंगे, अगर आप Facebook अकाउंट से लॉग आउट भी हो जाते हैं तब भी जो आपका स्टफ है वो बैकग्राउंड में डाउनलोड होता रहेगा। और जब डाउनलोड पूरा हो जाएगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा कि आपका जो भी आ, मतलब कि Facebook पोस्ट है, वीडियोज़ है, ऑडियो है, जितने भी आपने Facebook पे कुछ भी चीज़ पोस्ट करा है वो सबका सब डाउनलोड हो गया, नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाएगा, तो आप जाके डाउनलोड कर लेना। दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि इसमें जो फ़ोटोज़ और वीडियोज़ के साइज़ है काफ़ी कम है, क्योंकि जब भी आप कोई फ़ोटोज़ या वीडियोज़ Facebook पे पोस्ट करते हो तो उनका साइज़ Facebook क्या करता है, खुद कंप्रेस कर देता है। तो जो कंप्रेस्ड किया हुआ फाइल होता है वही आप उसको डाउनलोड कर पाओगे। हो सकता है कि जो ओरिजिनल आपने फर्स्ट टाइम में जो अपलोड किया होगा तो वो एक्चुअल में जो भी आप फाइल अपलोड करते हो Facebook पे, वो उसको कंप्रेस करके अपने सिस्टम में डालता है। उससे क्या होता है कि जो भी आप मतलब कि स्क्रॉल करते हो तो वो ईजिली स्क्रॉल हो जाता है। अगर हैवी फाइल्स होंगे, बड़े फाइल्स होंगे तो वो पेज पे डाउनलोड होने में टाइम लगता है और स्क्रॉलिंग के टाइम में हो सकता है कि जो आपका फोटोज वीडियो है वो ईजिली विजिबल ना हो। इसके वजह से Facebook क्या करता है, Facebook, इंस्टाग्राम, ये जो भी आप पोस्ट डालते हो वो सबको कंप्रेस करता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल पाया होगा कि आप इस तरीके से अपने जितने भी Facebook पे स्टफ है, जो भी आप फोटोज है, वीडियोज है या जो भी चीज़ आप डाउनलोड करना चाहते हो वन क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो और आप उसको बैकअप के तौर पर रख सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching this and have a nice day.